अभी हाल ही में दोस्तों ASRB के अंदर एक पोस्ट निकली थी, इसका लेवल था टेन। LEVEL-10 को दोस्तों GRADE PAY 5400 के नाम से भी जाना जाता है और ये ग्रुप ए की पोस्ट है जो पे बैंड थ्री के अंदर पड़ती है और जिसका पे बैंड है वो छप्पन हज़ार एक सौ से शुरू होता है और एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ पे ख़त्म होता है। एक्स क्लास सिटी के अंदर यानी मेट्रो सिटी के अंदर इस पोस्ट के लिए क्या salary की कैलकुलेशन होगी वो हम लोग अप्रोक्सीमेटली चेक कर लेते हैं। अब बात करते हैं अर्निंग्स की दोस्तों। सबसे पहले बेसिक salary रहेगी। LEVEL-10 के अंदर जो मिनिमम बेसिक पे है यानी इनिशियल ज्वाइनिंग के अंदर जो आपको बेसिक पे मिलेगी वो छप्पन हज़ार एक सौ मिलेगी। बात करते हैं डियरनेस अलाउंस की, जो अभी फ़िलहाल में अट्ठाईस परसेंट ऑफ बेसिक salary है, पंद्रह हज़ार सात सौ आठ रुपया। एच आर ए जो रहेगा अभी मेट्रो सिटी के अंदर दोस्तों वो सत्ताईस परसेंट ऑफ बेसिक salary रहेगा, पंद्रह हज़ार एक सौ सैंतालीस रुपया। उसके बाद बात करते हैं ट्रांसपोर्ट अलाउंस की, जो बहत्तर सौ रुपया है मेट्रो सिटी में, और डी ए ऑन टी ए जो रहेगा वो अट्ठाईस परसेंट ऑफ टी ए यानी बहत्तर सौ का अट्ठाईस परसेंट दो हज़ार सोलह। तो इस प्रकार कुल मिला के इस पोस्ट के अंदर जो अर्निंग्स रहेगी वो छियानवे हज़ार एक सौ इकहत्तर रुपया रहेगी आज के हिसाब से। अगर छः महीने बाद सपोज करो दोस्तों जनवरी में ज्वाइनिंग होती है तो मे बी ये कैलकुलेशन चेंज हो सकती है क्योंकि डीए चेंज हो जाता है। बात करते हैं डिडक्शन की, जो सबसे पहली डिडक्शन होगी वो होगी एनपीएस की, ten percent of basic plus DA यानी सात हज़ार एक सौ इक्यासी रुपया। सीजीएचएस के अंदर चले जाएंगे छः सौ पचास रुपया और जनरल इंश्योरेंस स्कीम के कट जाएंगे एक सौ बीस रुपया। इनकम टैक्स की जो मोटी मोटी रिकवरी रहेगी ऑन ऑन एवरेज वो छः हज़ार रुपये रहेगी आफ्टर डिडक्शन ऑफ एट्टी सी, यानी वो डेढ़ लाख की एट्टी सी की डिडक्शन के बाद में जो आपको सेविंग करते हो, तो डेढ़ लाख की मैं मान के चलाऊँ कि एम्प्लॉय सेविंग करेगा तो उसकी सेविंग के बाद में और स्टैंडर्ड डिडक्शन के बाद में और एच आर ए की डिडक्शन के बाद में जो वो रेट रहेगा इनकम टैक्स का वो छः हज़ार के आसपास ही रहेगा। इसके अलावा अगर कोई डिपार्टमेंट के अंदर कुछ थोड़ा बहुत अदर रिकवरी होती है तो वो भी इसके अंदर आ जाएगी और कुल मिला के जो रिकवरी रहेगी वो तेरह हज़ार नौ सौ इक्यावन के आसपास रहेगी। तो इस प्रकार लेवल चौवन सौ के अंदर जो CASH IN SALARY रहेगी वो बयासी हज़ार दो सौ बीस के आसपास रहेगी। Thank you दोस्तों।